रूसी राष्ट्रपति Vladimir Putin ने Ukraine के सामने दो बड़ी शर्तें रखी हैं, जिन्हें मानने के बाद ही बातचीत की शुरुआत हो सकती है। पुतिन की पहली शर्त है कि Ukraine क्रीमिया को रूसी संघ का हिस्सा माने, उसे मान्यता दे। और दूसरी शर्त पुतिन की यह है कि Ukraine नेटो में शामिल होने से साफ साफ इनकार कर दे। तो पुतिन ने दो शर्तें रख दी हैं। पुतिन की शर्त है कि नेटो में शामिल होने से इनकार कर दे। तो Ukraine को अब ये शर्तें माननी ही होंगी, इसके आगे कोई रास्ता नहीं। इसके अलावा पुतिन ने और भी कई बड़े बातें कही हैं जिससे रूस के रुख का साफ साफ पता चल रहा है। पुतिन ने Ukraine की सेना को तख्ता पलट करने के लिए कहा है। पुतिन ने कहा है कि Ukraine की सेना को चाहिए कि वो देश का कंट्रोल अपने हाथों में ले ले, यानी सेना को साफ साफ कह रहे हैं पुतिन कि देश की जो कमान है उसको आप अपने हाथों में ले लीजिए। पुतिन ने कहा कि Ukraine में नाजी हैं जिन्होंने आतंकवादियों की तरह काम किया है। चौथी बड़ी बात, रूसी सेना खेरसन इलाके में यूक्रेनी सेना की रक्षा पंक्ति तोड़कर अंदर घुस गई है। रूसी सेना ने Kyiv का संपर्क पश्चिमी देशों के साथ काट दिया है। राजधानी Kyiv के बाहरी इलाके में मौजूद गोस्तोमेल एयरबेस पर रूसी सेना का कब्जा हो चुका है। चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट पर भी रूसी सैनिकों ने कब्जा कर लिया है। यूरोपीय यूनियन ने पुतिन से संबंधित यूरोपीय संपत्तियों को सीज करने पर हामी भर दी है, यानी राजी हो गए हैं। यूरोप के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने रूस की सदस्यता को निलंबित करने की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। ब्रिटेन ने पुतिन पर और ज्यादा सख्त प्रतिबंध लगाने की मांग की है। तो रूस और Ukraine जंग में जो अभी तक का अपडेट है वो पॉइंटर्स के जरिए हम आपको दिखा रहे हैं। Ukraine की राजधानी Kyiv में रूसी सैनिक अंदर पहुंच चुके हैं। Ukraine रूस से ये जंग करीब करीब हार चुका है, बस आधिकारिक घोषणा का इंतजार है। करीब 2 दिन से जारी इस लड़ाई में अब तक की सबसे हैरान करने वाली तस्वीर सामने आई है। सोमवार को ही मास्टर स्ट्रोक में हमने आपको दिखाया था कि किस तरह रूसी राष्ट्रपति Vladimir Putin दोबारा से सोवियत संघ को बनाने की इच्छा रखते हैं और इसका जिक्र वो कई बार पहले कर भी चुके हैं। आज जंग के बीच से एक ऐसी ही तस्वीर आई जिसने पुतिन की सोच को सारी दुनिया के सामने लाकर रख दिया। ये तस्वीर थी एक रूसी टैंक की जो Ukraine में घुस चुका था और उस पर जो झंडा लगा था वो पुतिन के सपने का सबूत दे रहा था।
Ukraine पर रूसी सेना के हमले की आपने कई तस्वीरें देखी, आपने तबाह हुए टैंक्स और सैन्य गाड़ियां देखी, वर्ल्ड वॉर II के बाद पहली बार शहरों में घुसते हुए टैंक देखे। कई दशकों बाद किसी देश पर इतना बड़ा हमला देखा। लेकिन इसी बीच एक तस्वीर ऐसी आई है जिसे देखने के बाद आप समझ जाएंगे कि 30 साल से रूसी राष्ट्रपति पुतिन ने किस टीस को दबा रखा है। रूसी सेना के टैंक की यह तस्वीर आपको पुतिन की दबी हुई इच्छा दिखा रही है। रूसी टैंक पर लगे झंडे को जरा ध्यान से देखिए। यह झंडा सोवियत संघ का है, उसी सोवियत संघ का जो 30 साल पहले टूट गया था। हथौड़े और हंसिए वाला यह झंडा कभी सोवियत संघ की शान हुआ करता था। सोवियत संघ की ताकत का एहसास यही झंडा पूरी दुनिया को कराता था। लेकिन 25 दिसंबर 1991 को यह ताकत टूट गई और क्रेमलिन से सुपर पावर की पहचान वाला झंडा उतार लिया गया। लाखों रूसियों की तरह Vladimir Putin भी इससे बेहद आहत हुए थे। तब वो सोवियत संघ की खुफिया एजेंसी केजीबी के एजेंट थे। सोवियत संघ के टूटने से वो बेहद दुखी हुए। शायद इसीलिए वो कई बार अपने दुख का इजहार खुलेआम भी कर चुके हैं।
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой. Десятки миллионов наших сограждан и соотечественников оказались за пределами российской территории. Эпидемия распада, к тому же, перекинулась на саму Россию.
पुतिन के हाथों में जब रूस की सत्ता आई, उसके बाद वो कई बार कह चुके हैं कि अगर वो कुछ बदलना चाहते हैं तो वो सोवियत संघ का टूटना है। यानी पुतिन के मन में कहीं ना कहीं दोबारा से सोवियत संघ को बनाने की इच्छा दबी हुई है और इसकी सबसे ताजा झलक Ukraine पर हुए हमले से कुछ ही हफ्ते पहले उन्होंने दिखा भी दी थी। CCCP जिस हॉकी खिलाड़ी की जर्सी पर लिखा है वो रूसी टीम का खिलाड़ी है। ये तस्वीर मॉस्को में अभी कुछ ही हफ्ते पहले इंटरनेशनल आइस हॉकी टूर्नामेंट की है। फिनलैंड के खिलाफ जब रूसी टीम खेलने उतरी तो उनकी जर्सी पर CCCP लिखा हुआ था, जो USSR यानी सोवियत संघ की निशानी है। यानी जर्सी बता रही थी कि टीम सोवियत संघ की है। और इसी सोवियत संघ की झलक एक बार फिर दिखी है Ukraine के युद्ध के मैदान में। रूसी टैंक पर लगा सोवियत संघ का झंडा बहुत कुछ बता रहा है, दुनिया को संदेश दे रहा है कि 30 साल पहले सोवियत संघ जिस तरह 15 टुकड़ों में टूट गया था, उसका एक टुकड़ा वापस उसमें जोड़ा जा रहा है। सोवियत संघ के इन विखंडित टुकड़ों को जोड़ने का काम पुतिन पिछले लंबे वक्त से कर रहे हैं। फिर वो चाहे जॉर्जिया हो, कजाकिस्तान हो या फिर बाकी के देशों जो सोवियत संघ से टूटकर अलग हुए थे। Ukraine की राजधानी Kyiv में इस वक्त अफरा तफरी का माहौल है। रूसी सेना की मौजूदगी Kyiv में दिखने लगी है। वहीं दूसरी तरफ जान बचाने के लिए लोगों ने Kyiv के मेट्रो स्टेशन में शरण ली हुई है।
Ukraine की राजधानी Kyiv के सबवेज का नज़ारा कुछ इस तरीके का है। ये मेट्रो स्टेशन है, लेकिन इस समय ये कई लोगों का टेम्परेरी घर बना हुआ है। लोग अपने परिवारों के साथ, अपने पेट्स के साथ में, अपने बच्चों के साथ में लोग यहाँ पर हैं। कुछ इस तरीके की स्थिति लगभग हर बड़े सबवेज में देखी जा सकती है।
इन लोगों में डर साफ देखा जा सकता है। कई लोग तो अपने पूरे परिवार के साथ यहां पर आ चुके हैं। इनमें बच्चे भी हैं। कई लोग तो अपने पालतू जानवर भी लेकर आए हैं।
लोग सुरक्षा कारणों से यहाँ पर हैं क्योंकि ये ज़मीन से कई मीटर नीचे है और इसके कारण लोग अपने परिवारों की सुरक्षा के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए इस समय में सबवेज को ही एक तरीके से टेम्प्रेरी घर बनाए हुए हैं। लोगों ने यहाँ पर इस तरीके से मैट्स बिछा रखे हैं अपने पेट्स के साथ में, यानी अपने पालतू जानवरों के साथ वो यहाँ हैं। बच्चे यहाँ खेलते हुए देखे जा सकते हैं। वहीं कई लोग ऐसे हैं जो फिलहाल एयर रेड सायरन्स के कारण सहमे हुए, डरे हुए फिलहाल इन सबवेज में हैं।
यानी आने वाले कई दिन और कई रातें Ukraine वासियों के लिए बेहद मुश्किल भरी होने वाली हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर जिस अमेरिका ने Ukraine की मदद करने का वादा किया, वो मदद करने आया क्यों नहीं? जिस नाटो ने Ukraine के साथ रहने वाला भरोसा दिलाया था, वो भरोसा नाटो ने क्यों तोड़ा? क्योंकि देखा जाए तो Ukraine के आसपास नाटो की मौजूदगी बेहद मजबूत है। पहले आपको रूसी सैनिकों की तैनाती दिखाते हैं। बेलारूस वाले बॉर्डर पर रूस के करीब 30,000 सैनिक मौजूद हैं। अगर उत्तर पूर्व Ukraine बॉर्डर की बात करें तो ये Ukraine से सटी सबसे लंबी सीमा है। यहां पर करीब 1,40,000 रूसी सैनिक हैं। वहीं क्रीमिया की तरफ से भी करीब 20,000 रूसी सैनिकों ने Ukraine पर हमला किया है। अब आपको नाटो और अमेरिका सेना की तैनाती दिखाते हैं। एस्टोनिया में नाटो के करीब 1150 जवान मौजूद हैं। लातविया में नाटो के 1650 जवान हैं। लिथुआनिया में नाटो और अमेरिकी फौज को मिलाकर करीब 1550 जवान हैं। पोलैंड में दोनों को मिलाकर करीब 9,810 सैनिक मौजूद हैं।
रोमानिया में करीब 4,900 जवान और जर्मनी में 40,000 नाटो के सैनिक तैनात हैं। यानी Ukraine के चारों तरफ रूस के करीब 1,90,000 सैनिक हैं, जबकि नाटो और अमेरिकी फौज की ताकत करीब 59,060 जवानों की है। लेकिन चारों तरफ मौजूद होने के बावजूद रूस से सीधी टक्कर लेना नाटो के लिए फायदेमंद सौदा नहीं होता, क्योंकि अगर रूस से सीधी जंग लड़ते तो यूरोपीय देशों पर आर्थिक बोझ बढ़ता, अरबों डॉलर खर्च करने पड़ते, वो भी ऐसे वक्त में जब दुनिया कोरोना की वजह से पहले ही आर्थिक रूप से कमजोर हो चुकी है। इसलिए नाटो और अमेरिका दोनों ही सीधे तौर पर युद्ध में नहीं उतरे, क्योंकि उन्हें पता है कि बड़ा नुकसान उठाना पड़ता। यही नहीं, इन्हें यह भी पता है कि पुतिन सोवियत संघ का खोया गौरव वापस लाना चाहते हैं और Ukraine पर जिस तरह उन्होंने विश्व युद्ध का खतरा होने के बावजूद हमला किया है, उससे नाटो और अमेरिका भी सोच में पड़ गए हैं कि पुतिन सोवियत संघ को लेकर कितने गंभीर हैं। तभी तो रूसी टैंक सोवियत संघ का झंडा लेकर Ukraine में घुसा है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।